कि अग्याइज कैसे हैं आप लोग नेगेटिव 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 कि दुनिया का दस्तूर कहता है पूरा हिंदुस्तान नेगेटिव मार्किंग से हर स्टूडेंट है परिशाल क्या किसी भी एजुकेटर के पास है इसका निदान तो बताए वो एजुकेटर इसका समधान जी हां इस पर्टिकलर कंसेट के लिए मैं आ चुका हूं इस पर्टि इचा से लियुक्त के सीदैंस की हमेशा एक उनिक सन्यूशन हर एक प्रोब्लम का आपके लिए रहता है तो इस वीडियो में भी उनिक सैर Hindu संह संनों तो सबसे पेहले इस प्रोब्लम को सिलीट है विए पता होना चाहिए इस प्रोब्लम का बीस क्या है या च्छिन प्रोब For example, जब आप घर पे बैट के कोई question solve कर रहे हैं, किसी portal पे, किसी app पे कोई test दे रहे हैं, या आप किसी भी organization में कोई test हो रहा हो, offline वो आप दे रहे हैं, उस time पे आप test को या question को इस तरीके से opt करते ही नहीं, यह आपके exam का question है, आप उसको एक casually form में question solve करते हैं और उस पे आप तुक्का मारते हैं, कई बार यह चीजे मेरे खुद की classes में आप लोग apply करते हैं, जिसको हम तुक्का मारना बोलते हैं, जब तक आप अपने basic practice strategy से इस तुक्के को नहीं अटाएंगे, तब तक आप अपने negative marking को नहीं अटा सकते, कहने का यह मतलब है कि जब तक हम तुक्का को casually ले लेना, और यह सूच लेना कि यार यार इसमें को संट हमको कोई नुपसान है, चलो तुक्का मार के देखते हैं साथ यह सही हो जाए, जिस चक्कर में क्या होता है कि यह आदत हमारी बंती चली जाती है, और इस आदत यह क्योंकि हमने पता हो, जैसे यह तुक्का मार करना क्या है आपको, करना यह है कि अपनी accuracy को बढ़ाना, accuracy को बढ़ाने के लिए आप किसी भी question को तभी opt करें, जब आप उसमें 95-100% share हो, कि मैं जो कर रहा हूं वो बिल्कुल सही कर रहा हूं, अगर आप कोई भी question चाहे वो आज कल किसी telegram group में, whatsapp group में, facebook group में, किसी test portal पे किसी app पे, किसी website पे, किसी offline coaching में, anacademy पे, e-learnum पे, कहीं पे भी, even फुद से बैट के mock test में, कोई भी एक question आप solve कर रहे हैं, तो उस question को पहली चीज within time limit solve करिये, क्योंकि हम जब फुद से question solve करते हैं, तो time limit set नहीं करते हैं, जबकि examination में हर एक question के लिए हमारे पास time limit होता है, 3 से 4 मिनिट, 5 मिनिट, या whatever you can say, for CSIR, या date और इन सब में और भी ज़्यादा है, तो जब आप question करें, तो पहले time limit, जो है, वो set करें, the first point you have to set the time limit, और each and every question कहीं पे भी opt कर रहे हूं, secondly, never do a took का strategy, आप तुका कभी भी मत मारे, और तीसरी Qs question को तभी opt करें, जब आप 95 to 100% sure हो, कि मैंने जो कर रहा हूं, वो सही कर, शुरू में आपको थोड़ा समय लगेगा, शुरू में आपको performance अपने थोड़ा कम भी लग सकता है, लेकिन definitely इस habit को अगर आपने अपने अंदर incorporate कर लिया, अगर आपने ये तीन habit, हर एक question, life में, चाहे कहीं बेभी, किसी भी platform, कैसे भी question करो, हर एक question within time limit set करना, दूसरा तुका नहीं मारना, और तीसरा तभी करना, जब आपको आता हो, यगर तीन habit आपने हर एक question के लिए धीरे धीरे इस behavior को evolve कर लिया, अपने अंदर adopt कर लिया, acquire कर लिया, तो definitely ये behavior आपका CSIR, GATE, DBT, किसी भी entrance examination में छलकेगा, और तरी भी question आप opt करेंगे, इसी pattern पर opt करेंगे, क्योंकि time limit है, तो accuracy maintain रहेगी, अगर आपने तुक्का मारना छोड़ रखा है, तो भी accuracy maintain है, और जब आप 95-100% severity के साथ करेंगे, तो भी accuracy है, तो negative marking automatically, जो है, वो reduce society, so ये तीन basic funda है, जिसकी वज़र से जो है, आपके negative marking बढ़ हैं, so definitely आपको काफी help मिलने बाली negative marking में, इसके बाद जो base, दूसरी एकदफ मेजर हम बात करते है, negative marking को eliminate करना, पर concept को concrete तरीके से पढ़ना, so in strategies और ये मैंने बता, एक base strategy है, negative marking को हटाने का, इसके बाद एक advanced strategy है, that strategy is like, आप जो बढ़ते हैं, उसके key points को अच्छे से करना, concept की clarity रखना, पही बार क्या होता है कि कई जगों पे, या कई platform पे, या कई educators किसी कई के information को incomplete, या incorrect to deliver कर रहे होते हैं, incomplete knowledge हमेशा ही खतरनाक होता है, और जिसकी वज़े से learners जो है, हर जगा पे shortcut method try करने की कोशिस करता है, shortcut method, incomplete knowledge या सही तरीके से किसी knowledge को गैदर ना करना वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है, और आप उसी knowledge को apply करके गलत out कर लेते हैं, आपका confidence peak पे होगा, लेकिन आपका knowledge जग गलत होता है, तो answer गलत ही होने बागा, इसलिए जो भी पढ़े सही resources से पढ़े, सही तरीके से apply करे, क्योंकि कई बार educator तो अपना पूरा effort देता है, कई बार educator की कोई गलती नहीं होती, लेकिन learners उस educator के delivery information को उस तरीके से gather नहीं कर पाता, क्योंकि एक ही educator अगर इतना खराब पढ़ा रहा होता, तो उसका कोई भी बच्चा qualify नहीं होता, और वो इतना ही अच्छा पढ़ा रहा होता, तो उसको सारे बच्चे qualify कर जाते, तो आ और किसी भी concept के focus करते, उसका concept, keywords, formula, इन सब चीजों पर जब focus करेंगे, तो definitely आपके incorrect होने के chances काफी कम हो जाएंगे, तो यह base और advanced level की strategy, मैंने इस वीडियो में बताने की कोसिस करी, मैं उमीद रखता हूँ कि आपको यह strategy helpful लगी होगी, अगर यह strategy helpful लगी है, तो इस वीड के comment box में बता सकते हैं, मिलता हूँ next video में, till then, bye bye, take care and all the best. Hey guys, my name is Viren Singh, welcome to this particular video, I teach all units for the CSIR, I transformed 1000 plus minds and I have qualified many dress examinations, I teach CSIR on an academy platform, so I have launched many particular plus and iconic courses, so you can join me on an academy, this is my profile and you can see there is like plus options, so you can get India's best educator, interactive life classes, structured courses and PDF, live test and quizzes, you will find on the plus, apart from plus, if you subscribe for iconic, you will get personal course, personalized doubt solving, preparative study materials, SOP and interview preparations, use my referral code VirenLIFE to get the 10% discount on plus or iconic subscriptions, these are some batches where you can join on an academy or you can see individual classes, biochemistry, biochemistry, inheritance biology, methods in biology, different, different courses are there, so that you can join, you can crack CSIR license very easily and very smartly, full length courses are there, new batches every week, dedicated doubt sessions, weekly quizzes, full mock test, you will get on an academy subscriptions, so these are the offers, you can subscribe for 3 month, 6 month, 12 month or 24 month, this is the price structure, if you subscribe with a referral code Viren or VirenLIFE, you will get the 10% discount and this price 11,600 will be reduced to the 10,545 for your 6 month subscriptions, so you can join in my special classes, where interactive life classes are there, these are the free classes, you don't need to pay, not need to pay any penny or any coin, any particular rupees for the classes, so you can join it freely, pull the learner's options are there, raise your hand options and never miss classes, there is a notification for each and every class and lecture notes will also be provided, join me on an academy, use the referral code Viren or VirenLIFE to get the 10% discount, thank you so much.